दोस्तों लगातार तीन दिन से हमारे उड़ीसा में बहुत ही बारिश हो रहा है। मैं एक आदिवासी गांव घूमने के लिए आया हूं। थोड़ा बारिश अभी कमा है, इसलिए हम लोग थोड़ा घूमने के लिए आए हैं। तो देखेंगे उधर, देखिए दोस्तों हमारे आदिवासी भाई लोग वहाँ पर काम कर रहे हैं। थोड़ा जाएंगे उनके साथ मज़ा करेंगे। तीन महीने पहले हम एक ब्रिज के पास गए थे, वो ब्रिज का काम ख़त्म हो चुका है, उसको भी जाकर देखेंगे। तो चलिए जाते हैं। देखिए दोस्तों हमारे आदिवासी भाई लोग कैसे काम करते हैं, आप लोग को दिखाऊंगा। दोस्तों बारिश का मौसम आ चुका है, तो इसलिए देखिए जितने भी हमारे आदिवासी भाई लोग खेती कर रहे हैं, अभी जो इसको बांध बांधा जा रहा है, पूरा गांव के लोग मिलजुल कर यहाँ पर खेती कर रहे हैं, एक दूसरे के साथ आ, हाथ बैठा रहे हैं, काम कर रहे हैं मिलकर। देखिए दोस्तों हमारे बूढ़ा बाबा को इतने एज में भी इन लोग काम कर रहे हैं। बारिश हो रहा है फिर भी इन लोग काम कर रहे हैं। देखिए इन लोग बहुत ही आनंद से काम कर रहे हैं, बारिश को एंजॉय करते हुए इन लोग काम कर रहे हैं। देखिए बूढ़ा बूढ़ी जितने भी छोटा छोटा, देखिए ये छोटा लड़की काम कर रहा है, ये हमारे बूढ़ा बाबा, इन लोग काम कर रहे हैं। दोस्तों पानी को रोकने के लिए बांध बांधा जा रहा है, क्योंकि यहाँ पर पानी स्टॉक रखेंगे इस ज़मीन पर और इन लोग खेती करेंगे। दोस्तों हम लोग यहाँ पर आए थे हमारे आदिवासी भाई लोग के साथ, बहुत ही मज़ा किए और अभी हम लोग जा रहे हैं वो बीच देखने के लिए। लेकिन देखिए दोस्तों बारिश हो रहा है, थोड़ा थोड़ा बारिश हो रहा है। देखेंगे, जाएंगे उधर जाएंगे और ब्रिज का भी वीडियो आप लोग को दिखाएंगे। तो दे, दोस्तों देखिए हमारे उड़ीसा में ऐसे पेड़ आप लोग को देखने के लिए मिलेगा। देखिए इसको ताल का पेड़ कहा जाता है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर हमारा दोस्त एक अंडा देखा है। ये कौन सा अंडा है? ये अंडा है ना, क्या है ये? नहीं नहीं अंडा नहीं है रे, पता नहीं दोस्त कौन सा अंडा है, इन लोग देखे और मुझे बुलाए यहाँ पर अंडा है, है बोल के। तो हम लोग जा रहे हैं वो नदी के पास, फिर आप लोग को वहाँ पर जाके मिलेंगे। दोस्तों करीब तीन दिन से यहाँ पर बहुत बारिश हो रहा है। तीन महीने पहले मैं इस जगह पर आया था, ये ब्रिज नहीं हुआ था, अभी फ़िलहाल तैयार हो चुका है और गाड़ी भी चल रहा है। तो बहुत ही बड़ा ब्रिज आप लोग देख पा रहे होंगे, बहुत ही बड़ा ब्रिज है। तो अभी फ़िलहाल बारिश नहीं हो रहा है, लेकिन देखिए दोस्तों उस तरफ बहुत ही आकर्षक दिखाई देगा आपको, अच्छे अच्छे पहाड़ आप लोग देख पाओगे उस तरफ देखिए। दोस्तों हम लोग अभी जिस जगह पे घूमने आए हैं इसको कहा जाता है कुटुमपाली। ये जो ब्रिज है आप लोग देख रहे हो, ये जो ब्रिज है ये भी कुटुमपाली का ब्रिज है। तो बहुत ही बड़ा ब्रिज है। तीन महीने पहले इसका काम चल रहा था, अभी तैयार हो चुका है और थोड़ा थोड़ा काम बाकी है। देखिए दोस्तों बहुत ही बड़ा ये जो नदी आप देख पा रहे होंगे, बारिश के कारण यहाँ का जो पानी है पूरा मिट्टी के कलर हो गया है। दोस्तों बारिश के कारण ये जो गांव है आधा डूब गया था। अभी फिलहाल दो दिन से बारिश नहीं हो रहा है। करीब तीन दिन पहले बहुत ही बारिश हो रहा था, बहुत बहुत ज़्यादा बारिश हो रहा था। किस किस का घर डूब गया। दोस्तों मैं जिस गांव में आया हूँ इस गांव में आदिवासी लोग, बंगाली लोग, हर जात के लोग यहाँ पर रहते हैं। इस गांव में, एरिया में। ये जो ब्रिज देख रहे हो ये उस तरफ छत्तीसगढ़ जाने के लिए और इस तरफ उड़ीसा जाने के लिए ये ब्रिज है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।
Audio Jungle.